इलो बच्चो गुर्ण मार्निंग। मैं में अम्ताय वर्णम क्लास थर्ड की बच्चो को आधनिक विज्ञान का थर्ड लेशन का सेज भाग पढ़ाने जा रही हूं। तो बच्चो इसके पहले टन पे मैंने आपको साकाहारी, मांसारी, सर्वाहारी जन्तों के बारे में बताया था। आज मैं आपको बताऊंगे जन्तुओं की खाने की विभिन विधिया, सभी जन्तु अलग-अलग प्रकार के होते हैं और अलग-अलग किस्म के भोजन करते हैं और इनके भोजन करने का तरीका भी अलग-अलग ही होता है आज लेकिन भाजो बोजन जन्तुओं बोजन अपने मूह से ही करते हैं लेकिन सहभी जन्तुओं के भोजन करने के तरीके के अनुसार उनके जबडे, उनके दान, उनके जीब में अंतर पाया जाता है उनके मुंह के बनावट में भी अंतर होता है और इनके दात को अपने बोजन के अपने बोजनक करने के लिए उनके जो दात होते हैं उस सहाली करने ओले जहिद जैसे चनना नूदे चौपई जानगे बेड़्य है गाय है भैस है यह जहर करते हैं और इसे घंध बहुत किảmosis और ऐसे अधिक मात्रा में अपने पेट में चबहले अपने पेट में कठा कर लेते हैं फिर बाद में धीरे धीरे उस भोजन को वापस पेट से मुँ में लाते हैं और उसको चबाते हैं जिस प्रक्विया को जुगाली करते हैं लेकिन बच्चो, हाथी अपने भोजन कैसे करता है, अपनी सूर की सहायता से हाथी अपना भोजन करता है, सूर से अपने हाथों का भी उकाम कर लेता है, वो फल, टहनिया, पत्ते आधी को भी तोड़ करके खाता है, तो बच्चो भोजन को चीर फार कर खाने वालों जन्तु कौन से होते हैं यह मांस खाने वाले जन्तु होते हैं पहले तो आप यह जान लीजिए जिसे सेयर है बाग है कुट्ता है यह सब जन्तु जो है मांस को चीर फार करके खाते हैं और इनके सामने वाले दाथ जो है बहु इंके दाथं बहुत तेज होते हैं और यह कुतर करे कोई भी चिछ पल है सबजी है यह बहुत तेज से कुतर कर घृते हैं जैसे चुहायाँ खरवोस है लज़ारी तैंक युवर्य चुर्प, जल्यकि वाघ्यूर घ्लागु